नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो TOPIARY के ऊपर है। TOPIARY बनाने में सबसे पहले प्लांट जो हम लेते हैं वो सबसे पहले प्लांट का नाम आता है जड़े प्लांट। जड़े प्लांट लो मेंटेनेंस और बहुत ही हार्डी प्लांट होता है। इसकी छोटी छोटी सी पत्तियाँ होती हैं जिससे TOPIARY बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देती हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। TOPIARY बनाने के लिए आपको यहाँ पर किसी एक हार्ड वायर का यूज़ करना होगा। कोई भी आप फ्लेक्सिबल स्टिक का भी यूज़ यहाँ पर कर सकते हैं। मैं जो TOPIARY बनाऊंगी वो एक तार की हेल्प से बनाऊंगी। मैं यहाँ पर एक हार्ट शेप देने वाली हूँ। हार्ट शेप में TOPIARY बनेगी। आपको अगर कोई भी शेप और दूसरी पसंद है तो उस शेप में आप तार को मूव कर सकते हैं। थोड़ा सा हार्डी प्लांट है, आप यहाँ पर किसी टूल का भी यूज़ कर सकते हैं। किसी टूल की हेल्प से आप इस तार को मोड़ने में आपको हेल्प मिलेगी। तो मैं अभी तो देखिए इसको हाथ से ही अच्छी सी शेप दूंगी अभी। अब जब आपकी ये शेप तैयार हो जाती है तो नीचे से इसको कम से कम दो से तीन इंची में आपको सेट कर देना है, कुछ इस तरीके से। आ, थोड़ा सा केयरफुल कीजिएगा। दो से तीन इंच तक आपको ऐसे बांधना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि जब हम इस फ्रेम को मिट्टी के अंदर खड़ा करेंगे तो मिट्टी में सपोर्ट लेने के लिए दो से तीन इंची तक का ये स्टैंड रहना चाहिए, ताकि किसी की थोड़े से प्रेशर की वजह से ये हमारा ना गिरे। मैंने यहाँ पर दो फ्रेम तैयार कर लिए। दो फ्रेम मैंने क्यों यूज़ किए हैं यहाँ पर, देखिए आप पॉट में मिट्टी ले लीजिए और अगर मिट्टी की बात करें तो इसे नॉर्मल सी मिट्टी में ग्रो कीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पर कटिंग से तैयार करूँगी। मैंने सिंपल यहाँ पर थोड़ा सा कंपोस्ट और बाकी अपनी गार्डन सॉइल ली है। दोनों फ्रेम को अरेंज कर दिया है। दोनों फ्रेम में कम से कम दो से ढाई इंची का आप गैप रखिए, ताकि जब हम इसमें अपनी कटिंग लगाएंगे तो वो थोड़ा सा थिक शेप में आए और बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत भी लगेगी। अब जो हमने ये दो फ्रेम लिए हैं यहाँ पर, ये इधर उधर ना भागें, उसके लिए आपको कोई भी सॉफ्ट वायर लेनी है और जिगजैग शेप में देके दोनों फ्रेम को पूरा कवर कर देना है।
क्योंकि ये प्लांट आसानी से फिर जल्दी से गिरेगा नहीं और बहुत ही मजबूती से ये बनकर तैयार होगा। अब दो फ्रेम में अगर आप इस तरीके से नहीं करना चाहते हैं तो दो, दोनों जो फ्रेम है ना ऊपर की तरफ़ मैंने एक और छोटा सा वायर का टुकड़ा लिया और उससे इनको अरेंज कर दिया है ताकि इधर उधर ना हो क्योंकि कहीं कम गैप आएगा कहीं ज़्यादा गैप आएगा। इसके लिए आपको थोड़ा सा बराबर ही रखना पड़ेगा। मैं यहाँ पर थोड़ा रिस्क नहीं लूँगी तो मैंने इसको वायर से भी जो है दोनों फ्रेम को अच्छे से कवर कर दिया है। आप चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है। देखिए, अब हमारा जो है ये फ्रेम पूरी तरीके से तैयार हो गया है। इसी तरह राउंड शेप में कीजिए आप, ट्रायंगल शेप में कीजिए या और भी बहुत शेप होती है, आप कैसे भी बना सकते हैं। इस तरीके से फ्रेम तैयार होने के बाद आप कोई भी दो कटिंग लेंगे। मैंने यहाँ पर काफ़ी कम से कम 11 से 12 इंची तक की कटिंग ली है और नीचे से सारी पत्तियों को रिमूव कर देंगे। जितनी कटिंग आपको मिट्टी के अंदर लगानी है, उतनी पत्तियों को आप रिमूव कर दीजिए। तार का जो हमने जिगजैग तैयार किया है, उसमें कटिंग को पहले से अरेंज कर दें, क्योंकि अगर पहले आप मिट्टी में लगाओगे, कटिंग को बाद में लगाओगे तो वो थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाती है। मैं यहाँ पर पहले जो हमने फ्रेम तैयार करा है, उसमें अरेंज कर दूँगी कटिंग को। उसके बाद इस कटिंग को मिट्टी के अंदर फिक्स कर दूँगी। अब हमारी एक तो कटिंग देखिए लगकर तैयार होगी और दूसरी कटिंग भी इसी तरीके से आप लगा लीजिए। अगर ज़्यादा बड़ी कटिंग होती है तो एक ही कटिंग को आप लगा सकते हैं, लेकिन एक ही कटिंग जो होती है उसमें से फिर जो उसका टॉप का हिस्सा होता है उसमें ज़्यादा अच्छे से ग्रोथ नहीं हो पाती है, इसीलिए आप दो कटिंग का यूज़ करेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि उसका जो बेस होगा जहाँ से वो कटिंग ग्रो होती है तो वो थोड़ा सा जो है मजबूत बनेगी। अब ये देखिए, ये सात से आठ महीने का रिज़ल्ट है। जब इसमें थोड़ी सी ब्रांचेस निकलना आपको दिखाई देंगी तो इन ब्रांचेस को आपको क्या करना होता है कि कट करना होता है। जब आप इन ब्रांचेस को कट कर देते हैं, कट करने से क्या होता है कि प्लांट जो है थोड़े से दिनों के लिए रुक जाता है और फिर जहाँ से उसे जगह मिलती है न्यू न्यू ब्रांचेस निकल कर आती हैं, जिससे प्लांट हमारा बहुत ही ज़्यादा बुशी हो जाता है। इसके बाद मैं यहाँ पर आपकी पहली टिप शेयर करूँगी। जैसे हम कोई बॉन्साई बना सकते हैं, TOPIARY बनाते हैं, तो इस तरीके से स्टेम खाली रहती है, तो वहाँ से ब्रांच निकालने के लिए आप थोड़ा सा उसको स्क्रैच कीजिए। स्क्रैच करने के बाद क्या होता है, प्लांट थोड़ा सा शॉक में जाता है और वहाँ से जो है ब्रांचेस निकलना शुरू हो जाती है। कुछ टाइम पहले मैंने ये लगाई थी और यहाँ से इसकी कटिंग को हटाया था तो ये थोड़ा सा शॉक में आ गया और आप देख सकते हो यहाँ से इसकी नई नई सी जो है ब्रांचेस निकलना शुरू हो गई हैं।
इसके बाद इसकी बहुत सारी ब्रांचेस निकल आती हैं, बहुत तेज़ी से ग्रोथ करेगा आपका प्लांट। नंबर दूसरी टिप, आपकी जितनी भी ये एक्स्ट्रा ब्रांचेस हो जाती हैं, इनको आपको कट करना होता है, क्योंकि अगर आप इनको कट नहीं करेंगे तो प्लांट जो है अपने टॉप हिस्से को सारा फ़ूड दे देता है, नीचे उसे कुछ भी नहीं मिल पाता है। तो थोड़ा सा उसको शौक देने के लिए, थोड़ा सा उसको रेस्ट देने के लिए उसकी कटिंग की जाती है। जैसे हमने कटिंग की, एक ब्रांच में से दो ब्रांच निकली। मैं इसकी ऑलरेडी पहले ही दो बार पिंचिंग कर चुकी हूँ, ये मेरी थर्ड पिंचिंग है। इससे क्या होता है, एक से दो ब्रांचेस बनती है, दो से चार बनती है और चार से आठ ब्रांचेस बनती है, जिससे हमारा प्लांट बहुत ज़्यादा पुशी हो जाता है। नंबर तीसरी टिप, अगर आपको अपने जड़े प्लांट की ग्रोथ बहुत तेज़ी से चाहिए होती है तो इसके लिए सबसे बेस्ट FERTILIZER है ऑनियन पील का FERTILIZER। अगर आप ऑनियन पील का FERTILIZER इस प्लांट को देते हैं तो ये प्लांट बहुत ही तेज़ी से ग्रोथ करता है। प्याज के छिलके में नाइट्रोजन की भरपूर मात्रा होती है, जो पौधा होता है उसकी पत्तियों को बनाने में हेल्प करता है। प्लांट जो है बहुत तेज़ी से ग्रोथ करता है। इसीलिए आप ऑनियन पील का FERTILIZER अपने इस प्लांट में ज़रूर अप्लाई करें। पंद्रह दिन बाद, पंद्रह दिन के बाद, फिर पंद्रह दिन के बाद इस FERTILIZER को आप ज़रूर अप्लाई करें। मैं ऐसे ही नहीं बता रही हूँ, आप खुद फिर अपना देख पाओगे कि आपने जो FERTILIZER दिया है उससे वाकई में अमेजिंग रिजल्ट आपको देखने के लिए मिलेगा। नंबर फोर टिप्स, जो भी हमने पिंचिंग की थी, जो भी हमारे पास कटिंग बची है, उसका बहुत ही अच्छा सा यूज़ मैं यहाँ पर बताऊंगी। नंबर पाँच टिप, आप ये जो पॉट में बेस देख रहे हैं बिल्कुल खाली है, इसको और थोड़ा सा अच्छा लुक देने के लिए हम यहाँ पर ग्रीन मैट बनाएंगे। उसके लिए आपको क्या करना है, छोटे-छोटे से पूरे बेस में मिट्टी में होल्स कर देने हैं और इन कटिंग को वन बाय वन करके पूरा कवर कर देना है, जिससे आपका ग्रीन मैट बनकर तैयार हो जाएगा। देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अब देखिए, पहले केवल सिंपल था, अभी हमने इसको बेस को कवर कर दिया है, पूरा ग्रीन मैट बना दिया है, तो इसकी ब्यूटी और भी ज़्यादा बढ़ गई है। नंबर सिक्स टिप, इस प्लांट को कभी भी आप शेड एरिया में ना रखें, इसे फुल सनलाइट दें। फुल सनलाइट आप जितना देंगे उतना ही ये प्लांट तेज़ी से ग्रो होगा। अगर आप शेड में रख देंगे तो इसकी पत्तियां पीली पड़ने शुरू हो जाएँगी, गिरने लग जाएँगी, आपका प्लांट बुशी नहीं हो पाएगा। इसे धूप देना बहुत ज़रूरी है। मैंने ये दूसरी TOPIARY राउंड शेप में तैयार की है, आप इसकी ग्रोथ देख ही पा रहे हो। मिलते हैं नेक्स्ट।